एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। यहाँ पे same display size के साथ आने वाली और सेम जो बेजल्स हैं उसके साथ आने वाली दोनों ही वॉचेस का आज मैं कंपैरिजन करने जा रहा हूँ। यहाँ पे पिक्सल साइज़ भी सेम ही है और रिजोल्यूशन भी सेम ही है। तो गाइज यहाँ पे स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक जरूर बनता है एक, और गाइज चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। इस वीडियो को बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। डिस्प्ले की बात करते हैं सबसे पहले। दोनों की डिस्प्ले ऑलमोस्ट सिमिलर है, 240 बाई 280 पिक्सल्स का रिजोल्यूशन है। दोनों में ही आपको TFT panel मिलता है, रेज टू वेक दोनों में ही मिल जाता है और ऑलवेज ऑन का फीचर नहीं मिलता है। 2.5D curve glass भी यूज़ किया गया है, टेम्पर प्रोटेक्शन आपको मिल जाता है। एग्जैक्टली यहाँ पे कौन सा प्रोटेक्शन है वो तो बताया नहीं है गया, बट यहाँ पे स्क्रैच रेजिस्टेंट ग्लास आपको मिल जाती है। और यहाँ पे जो पर पिक्सल डेंसिटी है वो vertex की थोड़ी सी ज़्यादा है as compare to Verve plus, और Verve plus में आपको 282 पर पिक्सल डेंसिटी मिलती है। 500 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाएगी दोनों में ही। तो यहाँ पे पीक ब्राइटनेस, सनलाइट विजिबिलिटी दोनों की सिमिलर है। वॉच फेसेस की बात कर लेते हैं तो ऑलमोस्ट सिमिलर आपको देखने को मिलने वाले हैं। क्लाउड बेस्ड वॉच फेस लगा सकते हो, गैलरी में से कोई भी इमेज का वॉच फेस लगा सकते हो। बट यहाँ पे एक चीज़ का फ्लॉ है, यहाँ पे आपको लाइव वॉलपेपर का सपोर्ट दोनों में से किसी भी वॉच में नहीं मिलता है। अब बात आती है यहाँ पे फिटनेस ट्रैकिंग की, तो यहाँ पे Verve plus या vertex की बात करूँ तो थोड़ा सा डिफरेंस आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा। यहाँ पे Verve plus में 16 स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं और vertex में 7 स्पोर्ट्स मोड ही मिलते हैं। और Verve plus की मैं ऑलरेडी अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ, डीप डाउन रिव्यू कर चुका हूँ, नोटिफिकेशन इशू आ रहा था उसका भी एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ। एक्यूरेसी लेवल के लिए मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ बहुत जल्दी, तो उसके लिए आप स्टिक रहिएगा चैनल पे। यहाँ पे रेटिंग की बात करूँ तो IP68 की रेटिंग मिल जाती है Verve plus में, और vertex में IP67 की आपको रेटिंग मिलेगी। तो अपने हिसाब से आप देख लेना, IP68 1.5 metre तक सबमर्जेबल है और IP67 1 metre तक सबमर्जेबल है। एक्यूरेसी यहाँ पे अगर मैं बात करूँ 85 to 90% Verve plus की मिल जाएगी, vertex की भी 75% तक ही मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे एग्जैक्टली अभी तो मैं कंफर्म नहीं हूँ, बट यहाँ पे Fireboltt Beast की कॉपी लग रही है मेरे को vertex, क्योंकि इसमें सिंगल सेंसर था, यहाँ पे भी सिंगल सेंसर हो सकता है। Verve plus में डेडिकेटेड सेंसर है, इवन टेम्परेचर मॉनिटर भी मिल जाता है जो vertex में अवेलेबल नहीं है। और जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे accelerometer, optical heart rate sensor, gyroscope sensor, temperature monitor, SpO2 level monitor, ये सारी की सारी चीज़ें मिल जाती हैं। Verve plus में BP monitor भी मिलता है, बट उस पर मैं ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करता। और आगे चलते हैं थोड़ा सा। गाइस स्मार्ट नोटिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे दोनों में ही आपको मिल जाते हैं और रिप्लाई बैक का ऑप्शन नहीं मिलता। आप यहाँ पे कॉल को कट कर सकते हो आराम से, और उसी के साथ साथ फुल टच पैनल है, स्मूथ है, शटर लैग बहुत ही कम देखने को मिलेगा, और alarm clock, stop watch, countdown timer, weather notification, ये बेसिक फीचर आपको दोनों में ही अवेलेबल है। अब बात आती है ब्लूटूथ वर्जन की, तो 5.0 दोनों में ही मिल जाता है। और गाइस यहाँ पे find my phone, camera shutter, music control का ऑप्शन मिल जाता है, फाइंड my watch का ऑप्शन भी अवेलेबल है Verve plus की एप्लीकेशन में आपको। और उसी के साथ साथ एंड्रॉइड या iOS दोनों से आप पेयर कर सकते हो दोनों ही वॉचेस को। तो बेसिक फीचर में दोनों ही वॉचेस अच्छा परफॉर्म करती हैं। vertex में आपको boat watch vertex में फाइंड my watch का ऑप्शन मिलता है, फाइंड my phone का ऑप्शन नहीं मिलता है। अब बात आती है यहाँ पे सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर की, तो हार्डवेयर ऑलमोस्ट सिमिलर है। सॉफ्टवेयर की बात करें कस्टम UI मिलता है दोनों में ही। और गाइज यहाँ पे सिंगल बटन कंट्रोल है, गेस्चर्स का यूज़ करके अप डाउन लेफ्ट राइट सारे के सारे फीचर्स को आप एक्सप्लोर कर सकते हो। ये W5 Edge नहीं है गाइज यहाँ पे, वो वाली वॉच है जो आपकी Verve plus है, और ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है। आगे बात करते हैं बैटरी कैपेसिटी की, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट 2 घंटे लेती हैं दोनों ही वॉचेस फुल चार्जर में, 30 दिन का स्टैंडर्ड टाइम प्रोवाइड करती हैं। 180 mAh battery का यूज़ किया गया Verve plus में, और vertex में 210 एक्सपेक्टेड है मेरे ख्याल से, और 10 दिन का बैटरी टाइम दिया गया है दोनों ही वॉचेस में। चार्जिंग टाइम मैग्नेटिक मिलता है दोनों में ही। और गाइस यहाँ पे एक्चुअल में यूजेस की बात करूँ तो Verve plus आपकी 6 दिन तक चल जाएगी विदाउट ऑल नोटिफिकेशन, बट सारे के साथ नोटिफिकेशन ऑन कर दिए तो 4 से 5 दिन आराम से चल जाएगी। और vertex की बात मैं करूँ तो अभी एक्सपेक्टेड है, कंफर्म नहीं हूँ, तो यहाँ पे भी एज it is similar ही देखने को मिलता है। यहाँ पे बैटरी कैपेसिटी कम होने के बावजूद भी ज़्यादा चलती है वॉच। वो बहुत सारे लोग यहाँ पे कमेंट करेंगे, पूछेंगे, बोलेंगे कि यहाँ पे vertex कैसे मतलब आपकी कम चल रही है और Verve plus ज़्यादा कैसे। वो सॉफ्टवेयर का मतलब इनॉग्रेशन होता है, सॉफ्टवेयर कहीं ना कहीं जिस तरीके से ट्यून किया गया था उस तरीके से चलती है वॉच, तो डिफर करता है watch by watch, hardware by hardware. आगे बात करते हैं यहाँ पे मेन फीचर्स की, तो यहाँ पे HR monitor मिल जाता है, SP2 level monitor मिल जाता है, टेम्परेचर मॉनिटर मिल जाता है Verve plus में, और BP monitor भी मिल जाता है। vertex में BP और टेम्परेचर मॉनिटर नहीं मिलता। स्लीप ट्रैकिंग दोनों में ही मिल जाता है, कैलोरी बर्न, स्टेप ट्रैकिंग भी अवेलेबल है, ब्रीथ रिलैक्स का मोड भी अवेलेबल हो जाता है, और गाइज यहाँ पे सेडेंटरी रिमाइंडर भी आपको मिल जाता है। तो मेन फीचर्स के मामले में दोनों ही इक्वल परफॉर्म करती हैं, बेटर परफॉर्म करती हैं। अब बात आती है बिल्ड क्वालिटी की, तो यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी दोनों की रगेड है यहाँ पे, और watch dial aluminium base polycarbonate का है, बट Verve plus बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, उसके बावजूद भी इसमें एल्युमिनियम का यूज़ किया गया, उसके बावजूद भी हल्की है, तो ये मेरे को बहुत अच्छा लगा यहाँ पे। और इसी के साथ साथ vertex की बात मैं करूँ तो 51 ग्राम्स की ऑलमोस्ट डबल आपको मिलेगी। 20 mm स्ट्रैप साइज है, आफ्टर मार्केट का भी आप यूज़ कर सकते हो दोनों में ही। Verve plus का अगर आपने डीप डाउन रिव्यू अनबॉक्सिंग नहीं देखी तो आप देख सकते हो मेरे चैनल पे, उसका मैंने नोटिफिकेशन एक्सेस नहीं हो पा रहा था बहुत सारे लोगों से, कैसे पेयरिंग करना है वो मैंने वीडियो बना चुका हूँ ऑलरेडी। अभी मैं हाल फिलहाल में डालने वाला हूँ Verve plus के लिए एक्यूरेसी टेस्ट, जो कि बहुत सारे लोग डिमांड कर रहे हैं, तो उसके लिए भी स्टिक रहिएगा। यहाँ पे वॉच डायल और जो बेस है वो कहीं ना कहीं अच्छा खासा है, दोनों में ही स्टडी फील होती है दोनों ही वॉचेज इन हैंड्स। अब बात आती है यहाँ पे प्राइसिंग की, तो यहाँ पे Verve plus अभी सेल पे दोबारा से मेरे ख्याल से अब तो 1900 रुपये में नहीं आएगी, इसका प्राइस बढ़ जाएगा। अगली सेल इसकी 2000 रुपीज़ की हो सकती है। और vertex आपकी 2500 रुपये में 28 तारीख को अवेलेबल है, और Verve plus आपकी 28 तारीख को अवेलेबल हो जाएगी। अभी मिल रही है तो ज़्यादा हो चुका है इसका प्राइस, मेरे ख्याल से 5000 रुपीज़ हो चुका है, बट बहुत जल्दी ये सेल पे जाने वाली है। अब गाइस यहाँ पे वर्डिक्ट की बात आती है, तो यहाँ पे Verve plus accuracy के मामले में आगे निकल जाती है vertex के, और Verve plus थोड़ी सी आपको स्लिम भी लगती है, लुक वाइज ज़्यादा प्रीमियम लगेगी as compare to vertex. Vertex आपकी अच्छी लगेगी बट अमेज़फिट GTS 2 की तरह लगने वाली है vertex, और Verve plus आपको थोड़ी सी स्लिम लगने वाली है। यहाँ पे टेम्परेचर मॉनिटर एक्स्ट्रा मिल जाता है Verve plus में, साथ में आपको BP monitor मिल जाता है एक्स्ट्रा, तो ये एडेड एडवांटेज है जो कि vertex में अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे स्पोर्ट्स मोड भी ज़्यादा मिल जाते हैं Verve plus में जो कि vertex में नहीं है, बट उसके अलावा सारी चीज़ें सिमिलर ही आपको देखने को मिलती हैं। तो गाइस ये था मेरा एक deep down comparison Tagg Verve plus के लिए और boat watch vertex के लिए। आपका कोई क्वेरी रहता है तो ज़रूर आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल कर दीजिएगा। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.